आफ्टरनून टू एवरीबॉडी। स्वागत है आप सभी का आज की साइंस की क्लास में। और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं एक ही शॉट में FIBRE TO FABRIC वाले चैप्टर को कवर। तो FIBRE TO FABRIC वाले चैप्टर का One Shot Revision शुरू करने जा रहे हैं और शुरू करते हैं हमारी आज की इस क्लास को। तो हम आज की क्लास में क्या पढ़ेंगे? हम लोग सबसे पहले एनिमल फाइबर्स के बारे में पढ़ेंगे कि एनिमल फाइबर्स होते क्या हैं, उनके क्या-क्या टाइप्स होते हैं, कैसे फाइबर्स को वूल में कन्वर्ट किया जाता है, कैसे सिल्क ऑब्टेन किया जाता है सिल्क मॉथ से, उसकी लाइफ साइकिल देखेंगे, पूरा प्रोसेस समझेंगे। ठीक है, चलो तो भाई शुरू करते हैं सबसे पहले एनिमल फाइबर्स से। तो एनिमल फाइबर्स होते क्या हैं? देखो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि दो टाइप के मेन फाइबर्स होते हैं, एक होते हैं नेचुरल फाइबर्स और एक होते हैं आर्टिफिशियल फाइबर्स या सिंथेटिक फाइबर्स। ठीक है, तो जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं उसके सोर्सेज या तो प्लांट्स होते हैं या फिर एनिमल्स होते हैं, और जो आर्टिफिशियल फाइबर्स होते हैं उनके एग्जाम्पल्स अलग-अलग होते हैं, वो भी आप आगे अपनी बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे, जैसे कि नायलॉन हो गया, रेयॉन हो गया, पॉलिएस्टर हो गया, एक्रेलिक हो गया। तो ये सारे आर्टिफिशियल फाइबर्स हैं, मैन मेड फाइबर्स होते हैं। ठीक है बेटा, ओके। तो इसके बारे में आप पढ़ोगे, एट्थ क्लास में आता है ये, तो अभी तो आप सेवेंथ में हो, तो अभी के लिए आपको नेचुरल फाइबर में एनिमल फाइबर तक सीमित रखा जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं एनिमल फाइबर की बात करूं तो हमें समझ में आता है कि एनिमल फाइबर होते क्या हैं। एनिमल फाइबर्स वो होते हैं जिन्हें एनिमल्स द्वारा ऑब्टेन करे जाते हैं, और क्योंकि ये नेचुरल की कैटेगरी में आते हैं तो नेचुरली एनिमल्स द्वारा ये हमें ऑब्टेन करे जाते हैं। तो अब बात आती है एनिमल फाइबर्स होते कौन-कौन से, इनके एग्जाम्पल क्या हो गए। तो पहला एग्जाम्पल इनका होता है वूल। ठीक है, वूल को कहाँ से ऑब्टेन करा जाता है? वूल को ऑब्टेन करा जाता है शीप से, गोट से, याक एंड सम अदर एनिमल्स। और ये जो वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं इनकी बॉडी पे डेंस हेयर प्रेजेंट होते हैं, और इन हेयर की वजह से इनकी बॉडी गर्म रहती है, क्योंकि जो मोस्टली वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं जिनकी बॉडी में डेंस हेयर होते हैं वो कोल्ड कंडीशंस में सर्वाइव करते हैं। ठीक है, और कोल्ड कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए उनके पास स्वेटर जैकेट्स तो है नहीं, तो उनकी बॉडी पे नेचुरली हेयर प्रेजेंट होते हैं जो उन्हें वार्म रखते हैं। ठीक है, चलो तो सबसे पहले तो बात हो गई वूल की। तो वूल की अगर मैं बात करूं, वूल जो हमें यूजुअली मार्केट में मिलता है वो शीप वूल मिलता है, मतलब शीप द्वारा। ठीक है, और याक वूल की अगर बात करूं, जो याक से मिलता है वो तिब्बत लद्दाख में कॉमन रहता है। Then अंगोरा गोट्स द्वारा भी वूल हमें मिलता है, ठीक है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर रीजन में रहती है, वो मोहेर क्वालिटी वूल होता है।
और गोट से भी हमें वूल ऑब्टेन होता है। तो ये कुछ फेमस एनिमल्स हैं जिनसे हमें वूल ऑब्टेन होता है, ठीक है। तो इनके बारे में अभी फिर से हम डिटेलिंग पे आएंगे, लेकिन उससे पहले एक बार हम लोग क्विज खेल लेते हैं, ठीक है। तो क्विज शुरू करने जा रही हूँ और क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Which of the following is an animal fibre? Next question, wool yielding animals are. चलिए डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि which of the following is an animal fibre, इनमें से कौन सा एनिमल फाइबर होता है? तो बेटा एनिमल फाइबर वूल भी है, एनिमल फाइबर सिल्क भी है, ठीक है। तो हमारा जो सी ऑप्शन है बोथ ए एंड बी, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वूल यील्डिंग एनिमल्स आर। तो वूल हमें कहाँ से मिलता है? तो वूल हमें शीप से भी मिलता है, वूल हमें गोट से भी मिलता है, वूल हमें याक से भी मिलता है, ठीक है। तो इन सब से हमें वूल मिलता है, इसलिए D option all of these हमारा आंसर हो जाएगा कि भाई इन सारे के सारे एनिमल से हमें वूल ऑब्टेन होता है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। तो मैंने जैसे कि बताया था, अभी इस डिस्कशन पे वापस आते हैं। तो यहाँ पे देखो, जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि वूल जो होता है हमें गोट से भी ऑब्टेन होता है, हमें शीप से भी ऑब्टेन होता है, हमें याक से भी ऑब्टेन होता है, ठीक है। ओके, शीप आपको पता ही है कैसी दिखती है। याक जो होते हैं वो देखो इस तरीके से दिखते हैं, और गोट जो हैं ये तो है नॉर्मल जो हम हमारे आसपास गोट देखते हैं, और ये है अंगोरा गोट। और बेटा अंगोरा गोट जो होता है ना वो जम्मू एंड कश्मीर रीजन में मिलती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, इसलिए डेंस हेयर होते हैं इनकी बॉडी पे, ठीक है। चलो अब बात करते हैं फाइबर्स टू वूल वाले टॉपिक की। तो देखो, जो भी वूल यूज होता है स्वेटर्स बनाने में, है ना, आपने देखा होगा कभी आपकी मम्मी, कभी आपकी दादी, कभी आपकी नानी अगर बैठ के स्वेटर बुन रहे होते हैं, आपके लिए स्वेटर बना रहे होते हैं, सर्दियां जब आ रही होती हैं, तो वो क्या करते हैं, ऐसे उनके पास एक वूल का गोला होता है, ठीक है, ऐसे उसमें दो ऐसी स्टिक्स लगी हुई होती हैं और वो दो स्टिक्स को यूज़ करके क्या करती हैं, स्वेटर बना के देती हैं आपको, है ना। निटिंग बोलते हैं उस प्रोसेस को, राइट, निट करते हैं। तो ऐसे ही वो निट नहीं हो जाता है, ऐसे ही ये हमारे पास गोला ऑब्टेन नहीं हो जाता है, इसको ऑब्टेन करने के अलग-अलग प्रोसेसेस होते हैं। तो हम एक-एक करके डिस्कस करेंगे कि कैसे जो गोट्स हैं, शीप्स हैं, याक हैं, इनकी बॉडी से कैसे इनके हेयर को रिमूव करा जाता है और कैसे इन गोलों में, वूल के गोलों में कन्वर्ट करा जाता है, ठीक है। अब देखो, जो शीप की बॉडी होती है या गोट की बॉडी होती है, उनकी बॉडी पे जो हेयर होते हैं ना, उसके साथ में एक बहुत ही पतली सी स्किन होती है जो कि रिमूव हो सकती है। और इस पतली सी स्किन और इनके हेयर को हम लोग फ्लीस कहते हैं। क्या कहते हैं? Fleece, fleece of the sheep जैसे, ठीक है। तो सबसे पहले करा क्या जाता है, जो फ्लीस ऑफ द शीप है उसे रिमूव करा जाता है और इस रिमूवल के प्रोसेस को बोला जाता है शीयरिंग। क्या बोला जाता है? शीयरिंग, ठीक है। तो आपने देखा होगा यहाँ पे इस पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि शीप है, शीप की बॉडी से ये सारे के सारी फ्लीस जो है वो रिमूव कर दी है, ठीक है। ये तो उसकी लेग है, ये नहीं कह रही मैं, ये वाला जो पार्ट है ये सारा फ्लीस है, ठीक है। तो शेव कर दिया जाता है और अलग-अलग मशीन्स भी होती हैं जिनसे इनको करा जाता है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको और, देखो यूजुअली हम लोग क्लासिफाई करते हैं दो सीजन्स, सर्दी गर्मी, है ना। तो आप खुद सोचो, अगर इनकी बॉडी पे इतने गर्म, इतने हेयर होंगे और गर्मियों, गर्मियाँ होंगी तो इन बेचारों को कितनी तकलीफ होगी। वेयर एज अगर हेयर नहीं होंगे तो सर्दियों में सर्वाइव कैसे करेंगे। तो होता क्या है, जब गर्मियाँ आने वाली होती हैं, जब भी गर्मियाँ आने वाली होती है ना, उससे पहले शेयरिंग का प्रोसेस कर दिया जाता है, सारी फ्लीस रिमूव कर दी जाती है इनकी बॉडी से, क्योंकि वूल बनाने के काम में आता है और इनकी बॉडी हेयर फ्री रहती है तो इनको गर्मी नहीं लगती। जैसे जैसे विंटर्स आने वाली होती है इनकी बॉडी पे हेयर डेवलपमेंट शुरू हो जाता है, हेयर अच्छे से डेंस आ जाते हैं, तो ये सर्दियाँ आराम से निकाल लेती हैं। फिर जब गर्मी आने वाली होती है उससे पहले फिर शेव ऑफ करके शेयरिंग का प्रोसेस कर दिया जाता है, तो इससे इनको प्रॉब्लम भी नहीं होती और ये एकदम बढ़िया चिल रहता है, ठीक है।
चलो, तो शियरिंग के प्रोसेस के बाद करा जाता है स्काउरिंग का प्रोसेस। और स्काउरिंग के प्रोसेस में क्या करते हैं, ये जितनी भी फ्लीस इन्होंने रिमूव करी थी शीप की बॉडी से, उन्हें बड़े-बड़े टैंक्स में डाला जाता है या मशीन्स यूज़ करी जाती हैं। तो बेसिकली स्काउरिंग प्रोसेस में क्या होता है, जो ग्रीस और डर्ट डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनका रिमूवल होता है। तो ये बड़े-बड़े टैंक्स में डालते हैं सारी फ्लीस को, तो जितनी भी ग्रीस होती है, डर्ट होती है, डस्ट होती है, वो रिमूव हो जाती है। ठीक है, तो अब तो मशीन्स भी यूज़ होती है, मशीन्स की मदद से भी स्काउरिंग का प्रोसेस करा जाता है। डर्ट, फ्लीस, डर्ट को, ठीक है, रिमूव करा जाता है, ग्रीस को रिमूव कर दिया जाता है इनकी बॉडी से। तो ये तो था स्काउरिंग प्रोसेस। तो हमने शेयरिंग प्रोसेस देख लिया, हमने स्काउरिंग प्रोसेस देख लिया। अगला प्रोसेस होता है सॉर्टिंग। सॉर्ट करना मतलब अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग करना, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको एक बॉक्स दिया है और मैंने बोला है इसमें कुछ पेंसिल्स और पेन है और रबर्स हैं, आप इनमें से अलग-अलग चीज़ों को सॉर्ट कर दो, तो मतलब आप अलग-अलग करोगे बैठ के। वैसे ही जब भी स्काउरिंग का प्रोसेस हो जाता है, जितनी भी डर्ट ग्रीस रिमूव हो जाती है, उसके बाद सॉर्टिंग का प्रोसेस करा जाता है। तो फ्लीस का या हेयर का जैसा स्ट्रक्चर रहता है, ज़्यादा जैसा टेक्सचर रहता है, उसे उसके बेसिस पे अलग कर दिया जाता है। जैसे जो बहुत ही सॉफ्ट टेक्सचर के होते हैं उन्हें अलग कर देते हैं, जो ठीक ठीक टेक्सचर के होते हैं उन्हें अलग कर देते हैं, जो हार्ड टेक्सचर के होते हैं फ्लीस उन्हें अलग कर देते हैं। ठीक है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे इस पिक्चर में आपको दिख रही होंगी लेडीज़ बैठे हैं और वो कैसे सॉर्टिंग का प्रोसेस कर रहे हैं। ठीक है, तो सॉर्टिंग के प्रोसेस के बाद अब बारी आती है बर्ड्स क्लीनिंग की। ठीक है, आपने कभी ऑब्जर्व किया होगा, स्पेशली जिन लोगों के बाल कर्ली होते हैं वो उनके साथ ये प्रॉब्लम आती है कि कर्ली बालों में छोटे-छोटे गुच्छे बन जाते हैं। जैसे कर्ली हेयर होते हैं ना जिनके, उनके छोटे-छोटे गुच्छे बन जाते हैं, उनको रिमूव करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, है ना। वैसे ही जो गुच्छे होते हैं ना छोटे-छोटे छोटे-छोटे, वैसे ही सेम शीप के हेयर में प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें बोलते हैं बर्स। क्या बोलते हैं? बर्स। जैसे आप देख सकते हो इस पिक्चर में ये छोटे-छोटे आपको गुच्छे दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, है ना। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? बर्स। तो अब क्या होता है, इनकी क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो इनको क्लीन करा जाता है, क्योंकि अगर ये क्लीन नहीं होंगे तो आपके जो स्वेटर्स होंगे, जो वूल होंगे, उनमें फिनिशिंग ही नहीं आएगी, उनमें स्मूथनेस ही नहीं आएगी। ओके, तो बर्ड्स क्या होते हैं? स्मॉल फ्लफी फाइबर्स जो कि प्रेजेंट होते हैं हेयर ऑफ द शीप में या हेयर ऑफ द गोट में। ठीक है, आपने देखा होगा कभी-कभी आपके स्वेटर्स पे ये बर्ड्स दिखने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब बर्ड्स की क्लीनिंग हुई होगी तो कहीं ना कहीं वो रह गया होगा, जो कि आपके स्वेटर में आपको दिखते हैं इस तरीके से छोटे-छोटे उठते हुए दिखते हैं हमें।
ठीक है। फिर बर्ड्स की क्लीनिंग के बाद प्रोसेस होता है डाइंग। डाइंग क्यों करा जाता है, क्या ज़रूरी ज़रूरत होती है इसकी? तो देखो यूजुअली जो गोट्स शीप्स होते हैं वो या तो ब्राउन कलर की होती हैं या वाइट कलर की होती है, ब्लैक कलर की होती है। लेकिन स्वेटर्स तो हमें बहुत अलग अलग कलर्स के दिखते हैं, green, blue, yellow, pink, purple, violet, red, बहुत सारे दिखते हैं। कैसे पॉसिबल है? क्योंकि डाइंग का प्रोसेस करा जाता है। तो बर्ड्स की क्लीनिंग के बाद जो भी फाइबर्स होते हैं उन्हें डाई करा जाता है अलग-अलग कलर्स में, ठीक है। और बेसिकली क्यों किया जाता है? क्योंकि यूजुअली शीप्स एंड गोट्स जो हैं उनके कलर या तो ब्लैक होते हैं या ब्राउन होते हैं या वाइट होते हैं। तो ऐसी वैरायटी तो हमें होती नहीं है, हमें तो बहुत सारे अलग-अलग कलर्स प्रेजेंट होते हैं स्वेटर्स एंड जैकेट्स में। ओके, अब उसके बाद करा जाता है रोलिंग का प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? रोलिंग का प्रोसेस। अब होता क्या है, जब डाई हो गए फाइबर्स तो उन्हें कोम्ब किया जाता है इस तरीके से, ठीक है। तो कोम्ब करने से क्या होता है, ये फाइबर्स जो हैं ये इस तरीके से स्ट्रेटेंड हो जाते हैं, स्ट्रेट हो जाते हैं। और फिर उसके बाद इनको यार्न में रोल कर दिया जाता है, ठीक है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रोल्ड यार्न जो होता है वो आपके मम्मी या आपके दादी, आपकी नानी सब यूज़ करते हैं आपके, आपके लिए स्वेटर्स बुनने में। तो इस तरीके से सर्दियों में आप देखते होंगे वो बैठ के स्वेटर्स बुन रहे होते हैं, ठीक है। तो ये यार्न जो है ये कैसे आया, समझ में आया? सबसे पहले शेयरिंग का प्रोसेस होता है, फिर उसके बाद स्काउरिंग का प्रोसेस होता है, फिर उसके बाद सॉर्टिंग होती है, देन बर्ड्स क्लीन करे जाते हैं, देन डाइंग का प्रोसेस होता है, देन कोम्ब करके उन्हें यार्न में रोल कर दिया जाता है, ठीक है। क्लियर है, समझ में आया? तो सिल्क शुरू करने से पहले एक बार मैं फिर बता दूं कि ये जो प्रोसेसेस है ना, शेयरिंग, स्काउरिंग, सॉर्टिंग, ये थोड़े से ना कंफ्यूज्ड होते हैं बच्चे इनके वर्ड्स में। तो इनके वर्ड्स में कंफ्यूज नहीं होना है हमें। एक तो हमें ये याद होना चाहिए कि कौन से प्रोसेस के बाद कौन सा प्रोसेस आता है। शेयरिंग के बाद स्काउरिंग, स्काउरिंग के बाद सॉर्टिंग। दूसरा बेसिकली शेयरिंग और स्काउरिंग जैसे प्रोसेस में आपको डिफरेंसेस पता होने चाहिए, ठीक है। और फ्लो चार्ट ध्यान रखना कि शेयरिंग के बाद स्काउरिंग, स्काउरिंग के बाद सॉर्टिंग, इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद क्या आएगा और फाइनली क्या आएगा। तो ये फ्लो चार्ट आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। ऑल राइट, तो शुरुआत करते हैं अब हम लोग सिल्क की। इसमें हम पढ़ेंगे कि सिल्क क्या है, सेरिकल्चर क्या है, life cycle of silk moth समझेंगे और कैसे सिल्क ऑब्टेन होता है सिल्क मॉथ से, ये हम समझेंगे। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चलो शुरू करते हैं। तो सिल्क की मैं बात करूँ तो सिल्क भी क्या है, सिल्क भी एक एनिमल फाइबर है जिसे नेचुरली ऑब्टेन करा जाता है। तो नेचुरल एनिमल फाइबर है सिल्क। तो silk fibres are also animal fibres, okay. और सिल्क वर्म्स जो होते हैं, सिल्क वर्म्स की मदद से हमें सिल्क ऑब्टेन होता है। और जब सिल्क वर्म्स की रियरिंग होती है, ठीक है, उन्हें इस तरीके से रियर किया जाता है, उन्हें पाला जाता है, किस इस तरीके से उन्हें स्पेशल कंडीशंस दी जाती हैं जिससे वो हमें सिल्क दे सकें, इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं सेरिकल्चर। क्या बोलते हैं? सेरिकल्चर। तो सेरिकल्चर की डेफिनेशन का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि rearing of silk worms to obtain silk is called sericulture. ठीक है, चलो तो शुरुआत करते हैं हम लोग लाइफ साइकिल से। तो पहले एक बार ये पिक्चर देख लीजिए, उसके बाद हम सारी चीज़ें समझेंगे। सबसे पहले तो इस पिक्चर में आप ये देखो कि ये है मेल सिल्क मॉथ, ये है फीमेल सिल्क मॉथ। ठीक है, फीमेल सिल्क मॉथ मॉथ क्या करती है, खूब सारे एग्स मलबरी लीव्स पे ले ऑफ करती है। तो आपको दिख रही होगी ये मलबरी लीव्स, इस पे खूब सारे एग्स ले ऑफ करे हुए हैं। देन उसके बाद एक इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम बोलते हैं कैटरपिलर। फाइनली कुकून फॉर्म होता है और ये कुकून के अंदर किस तरीके से मॉथ डेवलप होता है वो भी आपको दिख रहा होगा। तो एक बार इसको ध्यान से देख लो। अब एक एक करके पूरी स्टेजेस समझेंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमने देखा कि मेल सिल्क मॉथ था और फीमेल सिल्क मॉथ था। Female silk moth mulberry leaves पे, female silk moth mulberry leaves पे खूब सारे एग्स ले ऑफ करती हैं। ठीक है, ये एग्स जो हैं ये हैच होते हैं और हैच होने के बाद जो लार्वा फॉर्म होता है उसे हम बोलते हैं कैटरपिलर। क्या बोलते हैं? कैटरपिलर। तो आप देख रहे होगे इस तरीके से कैटरपिलर हमने पिक्चर में देखा था। ठीक है, अब होता क्या है, ये जो कैटरपिलर है ये धीरे धीरे साइज में ग्रो करता है। क्या होता है, ये साइज में ग्रो करता है और ग्रो करने के बाद इसे बोला जाता है प्यूपा। क्या बोलते हैं इसे? प्यूपा।
ठीक है, female silk moth eggs lay off कर रही है, एग्स हैचअप हो रहे हैं, कैटरपिलर फॉर्म कर रहे हैं, कैटरपिलर साइज में ग्रो कर रहे हैं और क्या फॉर्म कर रहे हैं, प्यूपा। क्लियर है? अब होगा क्या, ठीक है, अब क्या होगा, ये जो प्यूपा है ये इस तरीके से घूमना शुरू करेगा। क्या बना रहा है ये? एट बना रहा है। तो एट के फिगर में प्यूपा घूमना शुरू कर देता है और इस मूवमेंट के दौरान प्यूपा क्या करता है, इस मूवमेंट के दौरान प्यूपा अपने आसपास फाइबर सिक्रीट करना शुरू कर देता है जो कि प्रोटीन्स के बने हुए होते हैं। फाइबर्स सिक्रीट करना शुरू कर देता है जो कि प्रोटीन्स के बने हुए होते हैं और जैसे ही ये फाइबर्स एयर में एक्सपोज होते हैं ये क्या बन जाते हैं, ये सिल्क फाइबर में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन अभी सिल्क ऑब्टेन नहीं हुआ है पूरी तरीके से, ठीक है, धीरे धीरे होगा। तो ये फाइबर्स एयर में एक्सपोज होने के बाद सिल्क फाइबर्स बन जाते हैं। अब क्या होगा, अब धीरे धीरे ये जो एट के फिगर में प्यूपा घूम रहा था, फाइबर सिक्रीट कर रहा था, धीरे धीरे ये इस तरीके का स्ट्रक्चर बना लेता है जिसे हम बोलते हैं कुकून स्टेज। क्या बोलते हैं हम इसे? कुकून स्टेज, ठीक है। और इस कुकून स्टेज से ही हमें सिल्क थ्रेड्स ऑब्टेन होती हैं। तो अक्सर पूछ लिया जाता है वो कौन सी स्टेज है सिल्क मॉथ की जिससे हमें सिल्क थ्रेड्स ऑब्टेन होती हैं, तो हमें कुकून स्टेज से ही ऑब्टेन होती हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो इस पिक्चर में आपको कुकून दिख रहा है, इस पे थ्रेड्स दिख रहे हैं और इस कुकून के अंदर देखो किस तरीके से डेवलप हो रहा है सिल्क मॉथ, ठीक है। ओके, अब क्या होगा, अब धीरे धीरे क्या होगा, इस कुकून से क्या ऑब्टेन करे जाएँगे, सिल्क थ्रेड्स। इसका भी प्रोसेस होता है, डिस्कस करेंगे। उससे पहले थोड़ी सी सिल्क की वैरायटी डिस्कस कर लेते हैं। तो सिल्क की अलग-अलग वैरायटीज होती हैं, जैसे कि तसर सिल्क, मूगा सिल्क, कोसा सिल्क, ये अलग-अलग सिल्क होते हैं। और सिल्क जो है वो काफ़ी कॉस्टली आता है। और मलबरी सिल्क मॉथ से जो सिल्क ऑब्टेन होता है वो हमारा सबसे कॉमन सिल्क होता है, ठीक है। अब जो सिल्क फाइबर होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं, चमकीले होते हैं, लस्चरस होते हैं, इलास्टिक होते हैं और इन्हें अलग-अलग ब्यूटीफुल कलर्स में डाई करा जाता है, ठीक है। तो सिल्क कैसा होता है? सॉफ्ट होता है, स्मूथ होता है, लस्चरस होता है, ठीक है। तो ये तो सिल्क के हमने क्या डिस्कस करे, सिल्क के टेक्सचर कैसा होता है, टाइप्स ऑफ सिल्क। तो हमारी लाइफ साइकिल जो चल रही थी उसमें मैं कुकून स्टेज तक आई थी, राइट। और मैंने बताया था वहाँ से सिल्क थ्रेड्स जो हैं ऑब्टेन होती हैं, कैसे होती हैं अब हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि female silk moth egg lay करती है जो कि कैटरपिलर फॉर्म करता है, देन वो प्यूपा फॉर्म करने के बाद एट के फिगर में घूमता जाता है, थ्रेड्स बनाता है अपने आसपास और कुकून फॉर्म कर लेता है, ठीक है, ओके। तो अब जब कुकून फॉर्म हो जाता है तो कुकून को रियर किया जाता है, ठीक है। कैसे रियर किया जाता है? इस कुकून को रियर करने से पहले जब वो एग की स्टेज आई थी ना, तो उन एग्स को जो भी रियर करते हैं सिल्क, जो भी सेरिकल्चर का प्रोसेस करते हैं, वो एग्स को बहुत केयरफुली संभाल के रखते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, नहीं तो एग्स इनके ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। और कैसे संभाल के रखते हैं ये, इनफैक्ट देखो होता क्या है कि सेरिकल्चर का प्रोसेस या तो अपने आप हो जाता है अगर मतलब ऑप्टिमम कंडीशंस हैं, पर अगर नहीं है तो इन्हें कंडीशंस दी जाती हैं, ऐसी कंडीशंस, ऐसा टेम्परेचर दिया जाता है कि ये एग जो है वो हैच हो जाए प्रॉपरली, कैटरपिलर, कैटरपिलर बना दे, देन प्यूपा बना दे, देन उसके बाद कुकून फॉर्म कर दे, ठीक है, ऑल राइट, ओके। अच्छा, तो जब कुकून फॉर्म हो जाता है, ठीक है, कुकून से धीरे-धीरे सिल्क थ्रेड्स को निकाला जाता है, ठीक है। ये तो मैंने आपको बताया नेचुरली जो होता है, लेकिन आर्टिफिशियल फॉर्म में क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया जो मलबरी लीव्स होती हैं उस पे जो एग्स होते हैं उसको काफ़ी ध्यान से स्टोर करके एक पर्टिकुलर टेम्परेचर दिया जाता है जिससे ये कैटरपिलर फॉर्म कर लेता है, ठीक है। फिर ये कैटरपिलर जो होता है ये खूब सारा खाना खाते हैं और खूब सारा खाना खा के ये बड़े हो जाते हैं और ये प्यूपा फॉर्म कर जाते हैं, ठीक है। लेकिन अराउंड 25 से 30 दिन खाने के बाद इनका पेट भर जाता है। तो ये तो मैं बात कर रही हूँ किसकी, सेरिकल्चर की। अगर अपने आप नहीं हो रहा है तो कैसे कराया जाएगा। तो 25 से 30 दिन के बाद ये खाना खा के एक बार एकदम इनका पेट भर जाता है और फिर ये कुकून फॉर्म कर देते हैं, क्योंकि इनसे फिर इनका पेट एकदम फुल हो जाता है, ये और नहीं खा सकते और बड़े साइज में ये नहीं जा सकते, ठीक है। और ये फिर कुकून फॉर्म कर देते हैं और कुकून से फिर धीरे-धीरे कैसे करा जाता है, थ्रेड्स को ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया आपको कि कुकून से थ्रेड ऑब्टेन करते हैं, तो खूब सारे कुकून्स को लिया जाता है। इन कुकून्स को क्या करते हैं, थ्रेड, थ्रेड निकालने के लिए इन्हें सन के नीचे रखते हैं, ओके, या फिर इन्हें बॉईल कर देते हैं स्टीम में। तो उससे क्या होता है, जो भी सिल्क फाइबर्स होते हैं ना वो अलग हो जाते हैं, ठीक है। और ये जो प्रोसेस होता है जिसमें सिल्क थ्रेड्स जो हैं वो अलग हो जाते हैं और फिर उन्हें उनकी थ्रेड्स बना के रोल कर दिया जाता है सिल्क थ्रेड्स में, उसे बोलते हैं रीलिंग का प्रोसेस, रीलिंग ऑफ सिल्क। इन्हें अलग-अलग स्पेशल मशीन्स में किया जाता है। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर रील्स फॉर्म हो रही हैं सिल्क की, तो इसे बोलते हैं रीलिंग का प्रोसेस, ठीक है। एंड फाइनली सिल्क जो है वो हमारे पास ऑब्टेन होता है और इसे यूज़ किया जाता है अलग-अलग कपड़े को बनाने में, ठीक है। तो ये तो थी पूरी life cycle of silk moth, ठीक है। जहाँ से मैंने कहाँ से शुरू किया था कि जो फीमेल एग्स, फीमेल एग है, फीमेल सिल्क मॉथ है, वो खूब सारे एग्स ले ऑफ करती है। तो सबसे पहले आर्टिफिशियल नहीं, मैंने सबसे पहले नेचुरल प्रोसेस डिस्कस किया था कि ये जो एग्स हैं ये कैसे कैटरपिलर बनाते हैं। कैटरपिलर प्यूपा में फॉर्म होता है, प्यूपा फिर एट के फिगर में घूमते जाते हैं और क्या फॉर्म करते हैं, कुकून। कुकून से फिर कैसे सिल्क थ्रेड्स ऑब्टेन करे जाते हैं। लेकिन अगर आर्टिफिशियली कराया जाता है, जिसे बोलते हैं सेरीकल्चर, तो उसमें एग्स को प्रिजर्व करके रखा जाता है, बहुत केयरफुली उन पर नज़र रखी जाती है, उन्हें एक टेम्परेचर प्रोवाइड किया जाता है जिससे वो कैटरपिलर फॉर्म करें, उन्हें खूब सारा खाना दिया जाता है कि आप अपने आप का साइज़ बड़ा कर लो, तो 25 से 30 दिन वो अच्छे से खा पी के एकदम मोटे ताज़े हो जाते हैं और फिर उनका पेट भर जाता है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, वो प्यूपा फॉर्म कर लेते हैं। प्यूपा को 8 के फिगर में रोटेट कराया जाता है ताकि वो कुकून फॉर्म कर ले। कुकून्स को स्टीम किया जाता है, बॉईल किया जाता है ताकि सिल्क थ्रेड्स अलग हो जाएं, और सिल्क थ्रेड्स जब अलग हो जाते हैं तो उनके जब फाइबर फॉर्म आ जाते हैं तो उसे हम रीलिंग का प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। तो ये पूरी थी क्या, सिल्क मॉथ की लाइफ साइकिल। और इसी के साथ हमारा पूरा चैप्टर का One Shot Revision होता है खत्म। तो शुरू करते हैं इसी के साथ हमारे दूसरे क्विज से, और क्विज का क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Silk fabric has dash and dash texture.
Next question, from which stage is the silk thread obtained from silk moth? चलिए डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा, silk fabric has dash and dash texture. तो सिल्क फैब्रिक में सॉफ्ट एंड स्मूथ टेक्सचर होता है, ठीक है, स्मूथ टेक्सचर होता है भाई, सॉफ्ट टेक्सचर होता है। ए ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। अगला ऑप्शन है कि कौन सी स्टेज से सिल्क थ्रेड ऑब्टेन होता है। तो अलग-अलग स्टेजेस डिस्कस करी थी हमने और मैंने ये बताया था जो कोकून स्टेज है वहाँ से सिल्क थ्रेड्स को ऑब्टेन किया जाता है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे आंसर हो गया, ठीक है। ऑल राइट, सो हमने आज की क्लास में क्या-क्या पढ़ा। हमने शुरुआत करी है एनिमल फाइबर्स से। एनिमल फाइबर कौन-कौन से होते हैं, वूल एंड सिल्क, टाइप्स देखे, प्रोसेसिंग देखी कि कैसे प्रोसेसिंग होती है, जिसमें हमने शेयरिंग प्रोसेस देखा, स्काउरिंग, सॉर्टिंग, बर्ड्स की क्लीनिंग, डाइंग, रोलिंग, अलग-अलग प्रोसेसेस देखे। देन हमने सिल्क के बारे में पढ़ा एंड फाइनली हमने life cycle of silk moth को डिस्कस करा, ठीक है। सो इसी के साथ हमारा पूरा वन शॉट होता है कंप्लीट। तो आई होप आप सभी को समझ में आया ये पूरा चैप्टर। तो हमारी जो अगली क्लास होगी वो भी One Shot Revision पे होगी और चैप्टर जैसे कि आपको पता है मैं सरप्राइज रखती हूँ। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you and good bye.